अनलॉक की प्रक्रिया और सुस्त पड़ती कोरोना की लहर के बीच यात्रियों की संख्या में इजाफा होने लगा है। इसे ध्यान में रखते हुए रेलवे ने कुछ और निरस्त हुई ट्रेनों को फिर से चलाने का फैसला लिया है। इंदौर स्टेशन पर ट्रेनों के संचालन शुरू होने से स्टेशन की रौनक लौटी है। अब रेलवे विभाग ने उन स्पेशल ट्रेन को फिर से शुरू कर दिया है जो कोरोना के आपदा काल में रोक दी गई थी। रेलवे ने लंबी रूट की ट्रेनों को चलाने की तैयारी शुरू कर दी है। कोविड-19 की दूसरी लहर का असर कम होते ही रेलवे कुछ और ट्रेनों को बहाल करने का फैसला पर कार्य कर रहा है। अलग अलग राज्य सरकारों से सलाह मशवरा चल रहा है और कोरोना की स्थिति पर गौर किया जा रहा है।
देखिए, कोविड-19 जिस तरह से इंडिया में आया था 2020 में, उस टाइम हम लोगों ने 22 मार्च 2020 से ट्रेनों का संचालन बंद किया था और जैसे ही इसका प्रकोप कम हुआ था तो लॉकडाउन खुला और इसके बाद रेलों का संचालन धीरे धीरे से शुरू किया गया था। कोविड-19 के आने से पहले इंदौर स्टेशन से करीब 56 ट्रेनों का संचालन होता था विभिन्न विभिन्न शहरों के लिए, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन खुला था तो करीब हम लोगों ने 36 ट्रेनों का संचालन किया था, जो लॉन्ग डिस्टेंस भी थी और शॉर्ट डिस्टेंस भी थी। लेकिन कोविड की जो सेकंड लहर आई थी काफ़ी आक्रामक थी, जिसमें कि काफ़ी लोग इसमें इन्वॉल्व हुए थे और काफ़ी भय व्याप्त हुआ था, जिसके कारण हमारे ट्रेनों के अंदर यात्रियों का रश कम हुआ था। उसके कारण हमको 26 ट्रेनों का संचालन बंद करना पड़ा था, क्योंकि उसमें जो यात्रियों की संख्या ना के बराबर थी। और जैसे ही 1 जून के बाद में लॉकडाउन खुला है, इसके बाद में धीरे धीरे हमारा संचालन रेलों का शुरू हुआ है। पहले हम लोगों ने 3 जून को पहली ट्रेन रवाना की थी, जो कि कोविड के बाद की थी, इंदौर से ग्वालियर के बीच में। इसके बाद में इंदौर से जबलपुर स्टार्ट की थी और तीसरी ट्रेन थी इंदौर से जयपुर के बीच में। तो इस तरह से हम लोगों ने 22 ट्रेनों का संचालन किया था, कर रहे हैं हम लोग। और कल से एक और ट्रेन स्टार्ट हुई है, तो 23 ट्रेनों का संचालन इंदौर से किया जा रहा है।